सब्सक्राइब कीजिए इन्फराटेक यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाएए हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंड्स इन्फराटेक यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं इस बीडियो को लेटस गेट स्टार्टेड इस बीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि दुनिया की सबसे सस्ती इलेक्ट्रिक कार लॉंच हो गई है फुल चार्ज करने पर दो सो किलो मीटर तक ये चलेगी कार और एक किलो मीटर चलाने में सिर्फ चैलिस पैसे का खड़ चाएगा पैट्रॉल और डीजल की कीमत लगातार आसमान छोती नजर आ रही हैं देश के कई राजियों में पैट्रॉल की कीमतें सो के पार चली गई हैं और डीजल की कीमत भी जल्दी सो के आसपास आने वाली है पैट्रॉल और डीजल की कीमतों में कमी की कोई उमीद नहीं दिख र रही हैं और अपने electric models को launch कर रही हैं आने वाले समय में इंडियन सड़कों पर electric car Strom R3 दोड़ती नजर आएगी आपको बता दें कि हाल ही मैं Mumbai based startup company Strom Motors ने अपनी entry level electric car Strom R3 की booking शुरू की थी company से दुनिया की सबसे सस्ती electric car बता रही है पेट्रॉल और डीजल की बढ़ती कीमतों से तंग आ चुकी लोग electric car खरी सकते हैं कंपनी ने Strom R3 electric car की booking रासी 10,000 रुपीज रखी है कंपनी के मताबिक इस electric car की booking इस साल करने पर इसकी delivery 2022 से शुरू कर दी जाएगी आपको बता दें कि booking शुरू होने के सिर्फ चार दिनों के भीतर ही कंपनी ने इस कार के साड़े साथ करोड रुपे के तकरीबन 165 units की booking कर ली है और यह आकड़ा लगाता बढ़ता गया है Strom Motors ने साल 2018 में अपनी पहली electric car Strom R3 को पेश किया था Strom R3 तीन पहियों और दो दर्वाजों बाली electric car है इस कार में आगे दो पहिये और पीछे की तरफ एक पहिया दिया गया है इसमें reverse strike configuration का यूज किया गया है यह electric car Mumbai, Delhi और Bengaluru जैसे शहरी आलाकों के लिए खासतोर पर design और विक्सित की गई है कार में नुकीली design दी गई है जिसमें muscular front bumper, LED light, rear spoiler, sunroof, एक सफेद roof के साथ dual tone रंग मिलता है स्ट्रॉम आर्थी electric car में electric motor और lithium-ion battery pack मिलता है जो 20 bhp की power और 90 newton meter का torque generate करता है इसमें regenerative braking system दी गई है और 3 driving mode यानि eco, normal और sports मिलता है कमपनी का दावा है कि इस EV की top speed 80 km per hour है कार की battery को full charge करने में 3 गंटे का समय लगता है साथी कमपनी का दावा है कि यह entry label car एक बार full charge होने पर 200 km तक की range देती है इस कार को 3 variants में उतारा जाएगा variants के आधार पर इसमें 120 km, 160 km और 200 km की driving range मिलेगी कमपनी का कहना है कि इस कार को खासतोर पर उन लोगों को ध्यान में रखकर तयार किया गया है जो कि शहर के भीतर रोजाना 10-20 km तक की आत्रा करते हैं इस कार को चलाने का खर्च महज 40 पैसे पर किलोमीटर है कमपनी के मताबिक इस कार को चलाने वाले तीन साल में 3 लाख रुपे की बचचत खर सकेंगे इस concept EV में 12W adjustable driver seat और 4.3 inch digital instrument console और climate control remote keyless entry जैसे features दिये गए हैं साथ ही इस कार में IOT यानि enabled continuous monitoring system और 4G connectivity, voice control, gesture control, 20GB onboard music storage और turn by turn navigation के साथ 7 inch की vertical touch screen informant system दिया गया है स्ट्रॉम आर्थर एलेक्ट्रिक कार को दो लोगों के लिए बैठने की जगा है इसमें दो captain seats या तीन लोगों के लिए एक single bench seat के साथ पेश किये जाने की अमीद है यह सामाने रूप से एक छोटी electric कार है जिसकी लंबाई 2.9 मीटर, चोड़ाई 1.4 मीटर और उचाई 1.5 मीटर है इस कार का ground clearance 185 mm है इस electric कार का वजन 550 kg है और इसमें 155 oblique 80 section के टायर के साथ 13 inch के steel wheels मिलते हैं Strom Motors का दावा है कि इस electric कार में 400 liter luggage space के लिए design किया गया है जिसमें कार के rear में 300 liter और front में 100 liter सामाने की जगा मिलती है इसके front में 2 hydraulic disc brake और rear में drum brake मिलता है Company इस entry level electric vehicle के साथ 3 साल या 1,0,000,000 की warranty दे रही है Strom R3 कार को 3 variants में पेश किया जाएगा इस electric car के शुरुवाती की मत 45,5,5 रुपे है Company शुरुवाती दोर में इस कार की booking सिर्फ दिल्ली और मुंबई में ही शुरू की है दूसरे शेहरों में भी इसकी booking जल्दी शुरू की जाएगी इस electric vehicle को 4 color scheme के साथ पेश किया गया है जिसमें electric blue, neon blue, red और black color शामिल है तो ये कार Strom Motors की तरफ से launch पहले ही हो गई थी लेकिन booking अब स्टार्ट हो गई है तो आप भी इसकी booking कर सकते हैं booking का link description में दे दिया जाएगा वहाँ से आप आसानी से booking कर सकते हैं booking price 10,000 रखी गई है लेकिन एक बात ध्यान रखें कि इसकी delivery 2022 से start होगी तो इसको देखते हुए आपको booking करना है तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही उम्मेट करते हैं आपको इस वीडियो समझ में आ गया होगा और साथ पिजा चैनल को सबस्क्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं आपसे नई वीडियो में थैंक्स वाचिंग इस वीडियो थैंक्स